नमस्कार दोस्तों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हमने सीरीज़ स्टार्ट की थी जिसमें प्रीवियस एग्ज़ाम में जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस आए थे उनका हम एक वीडियो उपलब्ध करवाते हैं जिसमें 25 क्वेश्चनों का हम चुनाव करते हैं। उन 25 प्रश्नों को यहाँ लिया जाता है जो सबसे ज़्यादा बार आए हैं, यानी हर किसी एग्ज़ाम में या फिर दो या दो से अधिक बार किसी एग्ज़ाम में वो क्वेश्चन पूछा गया है, हम उपलब्ध करवाते हैं। आज का हमारा टॉपिक प्रोटेक्शन डिवाइस पर आधारित है, जैसे सर्किट ब्रेकर हो गया, फ्यूज, रिले, इन सब का है। आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन रहेगा, हमारे चैनल पर नए हो या आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, हमारा ऐप डाउनलोड ज़रूर कीजिएगा। ऐप में फ्री प्रैक्टिस टेस्ट भी उपलब्ध है, कंप्लीट पेड कोर्स अवेलेबल है, पेड टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है। पूरे भारत में किसी भी एग्ज़ाम की आप तैयारी करें, एक मोस्ट परफेक्टिव कोर्स आपको यहाँ पर मिलेगा। आइए दोस्तों, आज के क्वेश्चनों से शुरू करते हैं। कुछ बच्चों के कमेंट्स आते हैं कि क्वेश्चन बहुत इजी है। आपको एक बार फिर बता दूं, इस सीरीज़ का उद्देश्य इजी या हार्ड नहीं, वो क्वेश्चन आपको उपलब्ध करवाना जो कि बार-बार रिपीट हो रहे हैं। हम बताना ये चाह रहे हैं कि इन प्रश्नों को कम से कम आप बहुत अच्छे से पढ़ कर जाएं ताकि आपको एग्ज़ाम में देखने को मिले तो आप इन्हें आसानी से कर सकें। आइए दोस्तों, आज के नंबर वन सवाल से चलते हैं और क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। बिजली के झटकों से बचने के लिए सुरक्षा के अंतिम उपाय की व्यवस्था सर्किट के बिजली आपूर्ति साइड में करने की बजाय यदि स्वयं उपकरण पर की जाए तो इस सुरक्षा को क्या कहा जाएगा? दोस्तों देखिए, विद्युत झटके से बचाव का है तो सिंपल सी बात है कि हम इसको बोलते हैं लीकेज, ठीक है ना। और लीकेज का सीधा सा मतलब होता है कि हमें जो भी पार्ट्स होते हैं उन सब की अर्थिंग करनी होती है। दोस्तों अर्थिंग दो तरह से होती है, एक होती है सिस्टम अर्थिंग, एक होती है इक्विपमेंट अर्थिंग। तो ये कह रहा है कि अगर आपूर्ति साइड में कर देते हैं दोस्तों, जब सप्लाई की साइड में किया जाता है तो इसको बोलते हैं सिस्टम अर्थिंग, और जब उपकरण के नज़दीक में किया जाता है तो उसको बोलते हैं इक्विपमेंट अर्थिंग। सप्लाई साइड में अगर नहीं करेंगे तो वो उपकरण अर्थिंग कहलाती है और उपकरण के धात्विक भाग को हमें अर्थ कर देना होता है। इसे ग्राउंड फॉल्ट डिटेक्शन कहेंगे, यानी अर्थ दोष की पहचान करना। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। पर्टिकुलर उस इक्विपमेंट में जब भी अर्थ फॉल्ट आएगा तो वो सिस्टम को ट्रिप करवा देगा।
अगला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पर है कि महो रिले किस प्रकार की ट्रांसमिशन लाइन में उपयोग की जाती है। देखो यहाँ से एक तो ये क्वेश्चन समझ में आ गया कि महो रिले का उपयोग जो है वो ट्रांसमिशन लाइनों में किया जाता है। जनरली महो रिले का उपयोग लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन में करते हैं, ये भी आप ध्यान रखें। और लंबी दूरी की जितनी भी ट्रांसमिशन लाइन होती है उनकी वोल्टेज भी ज़्यादा होती है, यानी वो ई एच टी या यू एच टी होती है, एक्स्ट्रा हाई टेंशन या अल्ट्रा हाई टेंशन इसको बोलते हैं। अभी हमारा ई उत्तर सही होगा यहाँ पर कि सी और डी दोनों उत्तर सही है। महो रिले लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन में लगती है, जैसा कि अगला सवाल आपसे पूछा भी गया है। मुझे नहीं लगता इस प्रश्न पर हमें समय देने की ज़रूरत है क्या, क्योंकि ये पूछ रहा है महो रिले का उपयोग कहाँ करेंगे, और जैसा कि अभी मैंने बताया ट्रांसमिशन लाइन में होता है। अगला सवाल, बकोल्ज रिले क्या है? दोस्तों सबसे पहली बात, एकमात्र बकोल्ज रिले ही इस प्रकार की रिले है जो केवल ट्रांसफार्मर में लगती है, जबकि under current, over voltage, earth fault relay, over current relay, ये जितनी भी होती है ये सब लाइन में भी लगती है, मोटर में भी लगती है, ट्रांसफार्मर में भी लगती है, फीडर्स में भी लगती है। तो एकमात्र रिले जो केवल ट्रांसफार्मर में लगती है बकोल्ज रिले। दूसरा सवाल, किस प्रकार की रिले है? ऑयल एवं गैस ऑपरेटेड रिले है। किस प्रकार की रिले दोबारा पूछा जाए, यानी इलेक्ट्रिकल है, मैकेनिकल है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक है, तो मैकेनिकल रिले है, यांत्रिक रिले होती है एक तरह से। संयोजित कहाँ होती है ये भी क्वेश्चन आ सकता है। तो ये ट्रांसफार्मर का जो ऑयल टैंक होता है वो और कंजर्वेटर के बीच में जो पाइप लगी होती है ना, वहाँ लगा होता है, यानी मेन ऑयल टैंक और कंजर्वेटर के बीच में आप कर सकते हैं। फीडर्स के लिए किस प्रकार की रिले काम में लेंगे, तो फीडर के लिए ट्रांसले रिले होती है। और मर्ज प्राइज प्रोटेक्शन जो होता है ये जनरली अल्टरनेटर के लिए होता है। बी उत्तर आएगा, ट्रांसले रिले बोलेंगे। महो रिले मैंने बता ही दिया, ट्रांसमिशन लाइन में होता है, बकोलज रिले ट्रांसफार्मर में होती है। उसमें रिले का उपयोग कहाँ करेंगे, तो जनरली थर्मल रिले जो होती है उसमें रिले वो मोटर की स्टार्टर में ही लगती है, ओवरलोड से प्रोटेक्शन के लिए होती है। मोटर जब भी ओवरलोड हो जाएगी तो उसको ये प्रोटेक्ट करने का काम करेगा। जनरली अपन इसमें यूज अगर माने तो सी उत्तर करेंगे, मोटर का स्टार्टर पैनल। अगला, थर्मल रिले का सिद्धांत क्या है, तो देखो नाम से ही पता लग रहा है थर्मल रिले थर्मल के सिद्धांत पर ही काम करेगी। थर्मल को हिंदी में या तो ऊष्मीय सिद्धांत बोलेंगे या फिर तापीय प्रभाव या तापीय सिद्धांत नाम दे सकते हो। अगला सवाल, थर्मल प्रोटेक्शन स्विच किससे बचाव करेगा, बात एक ही होती है।
जो थर्मल ओवरलोड रिले होती है वास्तव में ये स्विच की तरह ही होता है। नहीं माने तो थर्मल प्रोटेक्शन स्विच को आप थर्मोस्टेट से जोड़कर देख सकते हो, क्योंकि संरचना एक है। इन सब में बाईमेटेलिक स्ट्रिप होती है, द्विधात्विक पत्ती होती है, जिसका उसमें प्रसार अलग-अलग होता है। गर्म होकर हट जाती है, ठंडी होकर फिर से लग जाती है। ये उत्तर सही होगा, ओवरलोड से बचाव के लिए होती है। अगला सवाल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और मैग्नेटिक इन सबसे मिलकर जो रिले बनती है जिसमें कॉयल भी हो और मैकेनिकल कॉन्टैक्ट भी हो। मैकेनिकल कॉन्टैक्ट तो होते हैं लोहे के, एन ओ एन सी बनाएंगे, कॉयल उस प्लंजर को खींचेगी, तो ये जो पूरा सिस्टम होता है यही तो हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिस्टम है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रिले में यही सिस्टम होता है, एक कॉयल होगी वो उत्तेजित होगी, वो प्लंजर को खींचेगी, प्लंजर उन कॉन्टैक्ट को क्या करेगा, एन ओ एन सी बनाएगा। ये उत्तर सही होगा। हमारा जो कॉन्टेक्टर होता है ना वो यही तो है, सेम फंक्शन उसके सेम यही होते हैं। अगला सवाल, एक ऐसी रिले चैटरिंग कर रही है, चटचटाहट की आवाज़ आ रही है, इसका कारण होता है शेडिंग रिंग ओपन हो जाना। अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से समझिएगा। अब ये कह रहा है कि फिर उसको चटचटाहट को रोकेंगे कैसे, तो चैटरिंग समाप्त करने के लिए शेडिंग रिंग लगाई जाती है। दो क्वेश्चन है, शेडिंग रिंग क्यों उपयोग की जाती है, चैटरिंग समाप्त करने के लिए नहीं, फेज अंतर पैदा करने के लिए होती है। असल में जब वो फेज बांट देती है तो फिर चैटरिंग रुक जाती है। अब सवाल आता है शेडिंग रिंग चैटरिंग कर रहा है मीटर, कारण क्या है, तो उत्तर करना है शेडिंग रिंग ओपन हो गई, और चैटरिंग रोकने के लिए क्या लगाएंगे, तो शेडिंग रिंग लगाते हैं। मतलब एक ही लैंग्वेज क्वेश्चन की तीन लैंग्वेज है, अलग-अलग तीन भाषाओं में आपसे सवाल पूछा जा सकता है। सर्किट ब्रेकर की रप्चरिंग कैपेसिटी है एम वी ए में होती है, मेगा वोल्ट एम्पियर में, विदारण क्षमता बोलते हैं हिंदी में। इवन फ्यूज की रप्चरिंग कैपेसिटी पूछे तब वो भी एम वी ए में ही होती है, ध्यान रखना। अगला सवाल, मैग्नेटिक रिले थर्मल रिले की अपेक्षा तो ध्यान रखना तीव्र प्रचालन होते हैं। चुंबकीय रिले जो होती है ना वो जल्दी ऑपरेट होती है, तुरंत ट्रिप भी हो जाएगी, तुरंत रीसेट भी हो जाएगी। Thermal relay time delay relay कहलाती है, समय विलंब रिले बोलते हैं। लेट ऑपरेट होगी मतलब ओवरलोड हो रहा है तो लगातार दो चार पाँच मिनट ओवरलोड चलेगा तब जाकर वो गर्म होगी पत्ती और फिर हटेगी। इसी तरह से रीसेट में भी समय लेगी। अगला सवाल है, सर्किट ब्रेकर में लघु परिपथ से सुरक्षा कौन देगा? देखो सर्किट ब्रेकर जितने भी होते हैं ना ये मैग्नेटिक प्रचालन होते हैं, बस इतना ध्यान रखो। ये तीव्र ऑपरेशन वाले होते हैं, तुरंत ट्रिप करवा देंगे। कॉयल होती है इनमें, सर्किट ब्रेकर में ट्रिप कॉयल होती है, और जो सर्किट ब्रेकर की ट्रिप कुंडलियाँ होती है उनको डीसी सप्लाई दी जाती है। सर्किट ब्रेकर के कॉन्टैक्ट किसके होते हैं? तो कॉपर टंगस्टन मिश्र धातु के होते हैं, और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है।
आईटीआई आधारित लगभग एग्जाम में इस क्वेश्चन का बहुत महत्व होता है, हर एग्जाम में कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन हमें देखने को मिल जाता है। अगला सवाल, निम्न में से कौन सा ब्रेकिंग का प्रकार है? ब्रेकिंग मतलब होता है किसी चीज़ को रोकना, जैसे डीसी मोटर में अगर ब्रेक लगाने की बात करें तो भी होता है। तो प्लगिंग भी होती है, रियोस्टैटिक विधि भी होती है, रीजनरेटिव भी होती है, मैकेनिकल भी होती है। ऑल अबव हो जाएगा, नो डाउट ई ऑप्शन के साथ ही जाएंगे। अगला, वह सर्किट ब्रेकर क्या कहलाएगा जिसमें सर्विस करने लायक कोई पार्ट है ही नहीं, रिपेयर नहीं हो सकता, तो एमसीबी है अपनी, है ना। एमसीबी की कभी ओवरऑलिंग नहीं होती है, ख़राब हो गई तो रिप्लेस करना पड़ता है। जबकि ओसीबी, एसीबी इन सब में है ना कॉन्टैक्ट वगैरह, कॉइल वगैरह इस तरह से होती है कि उनकी रिपेयरिंग की जा सकती है। सिंगल फेजिंग प्रिवेंटर है, किससे बचाव करेगा? नाम से ही पता लग रहा है ना, सिंगल फेजिंग। सिंगल फेजिंग क्या होता है? तीन में से कोई एक फेज एब्सेंट हो जाना, अगर एक फेज एब्सेंट रहेगा तो वो ट्रिप करा देगा, इसको बोलेंगे अनबैलेंस सर्किट, यानी जब वोल्टेज असंतुलित होगी तो वो ट्रिप करा देगा। अगला सवाल, किसी सर्किट ब्रेकर में जो संपीड़ित वायु होती है, ओके सॉरी, किस सर्किट ब्रेकर में संपीड़ित वायु होती है? देखो सर्किट को ब्रेक करने के लिए प्राकृतिक एयर भी काम में लेंगे, संपीड़ित एयर भी काम में लेंगे। जो ए बी सी बी होता है ना, एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर वाला, उसमें कंप्रेस्ड एयर होती है। अगला सवाल है कि एक आइडियल सर्किट ब्रेकर में क्या होना चाहिए? देखो जब कॉन्टैक्ट लगे हुए हो, सब कुछ सही हो, तब तो सर्किट ब्रेकर कोई रेजिस्टेंस प्रदान ना करे, और जब सर्किट हटे हुए हो, ट्रिप, तब वो अनंत प्रतिबाधा प्रदान करे। यानी रुकावट से पहले जीरो, रुकावट के बाद में अनंत प्रतिबाधा प्रदान करे, सर्किट ब्रेकर में ऐसा गुण होना चाहिए। अगला सवाल, एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर में संपीड़ित वायु का इस्तेमाल क्यों किया जाता है? तो बात मैंने बता दी ना, वायु जो होती है वो चिंगारी बुझाने के लिए होती है, ठीक है। आरक का समन करना, इसका उत्तर लिख सकते हो, हिंदी में बोलते हैं। और जब कॉन्टैक्ट मेक ब्रेक होते हैं तो स्पार्किंग होती है, उसको रोकना इसका काम है। ई एच टी के लिए किस प्रकार का ब्रेकर काम में लेंगे? तो ई एच टी में एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर काम आ जाएगा, ये ठीक है, ये उत्तर कर देंगे इसका। हालांकि S F six circuit breaker भी है, काफ़ी रेंज तक इसका उपयोग होता है, बहुत बड़े लेवल पर उपयोग इसको भी कर सकते हैं। सबसे कम वोल्टेज रेंज जो है वो फिर हमारे ए सी बी की होगी, एयर सर्किट ब्रेकर की होगी, जिसमें प्राकृतिक हवा से आग बुझती है। सर्किट ब्रेकर में आग बुझाने के लिए नियोजित माध्यम कौन सा है, यानी आग कैसे बुझा सकते हैं? सल्फर हेक्साफ्लोराइड गैस भी लेते हैं, तेल भी काम में लेते हैं, वायु भी काम में लेते हैं, वैक्यूम भी लेते हैं, वीसी भी होता है ना, वैक्यूम सर्किट ब्रेकर। तो उपरोक्त सभी इसका अपना ऑप्शन हो जाएगा। अगला, करंट चॉपिंग मुख्य रूप से किस में होती है? दोस्तों दो सर्किट ब्रेकर में होती है धारा चॉपिंग। एक तो होती है जो अपना ओसीबी होता है, ठीक है ना, और ओसीबी के अलावा दूसरा जो है ना वो है vacuum circuit breaker. Current chopping की परिभाषा मैंने एक बार पहले आपको करवाई हुई भी है, ज़रूर आप देखिएगा। अभी वैक्यूम circuit breaker ऑप्शन में है नहीं तो क्या करेंगे, केवल ओसीबी कर देंगे। और S F six circuit breaker की वर्किंग वोल्टेज पूछी है तो देखो मैंने अभी बताया था 36 किलो वोल्ट से लेकर 760 किलो वोल्ट तक इसका उपयोग किया जा सकता है। तो बस दोस्तों यही थे आज के 25 क्वेश्चन। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आपको पसंद आए होंगे। वीडियो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर लो, ऐप डाउनलोड कर लो, वीडियो अपने दोस्तों को फॉरवर्ड ज़रूर करना, कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको क्लास कैसी लगी।